हाय दोस्त, आज हम बात करने वाले हैं कि अपना mobile hack तो नहीं हो गया है, ये हम कैसे पता करेंगे। और पता करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि यार अगर आपका mobile hack हो गया है ना तो आपका पूरा डाटा hacker यूज कर रहा है और आगे चल के आपको ब्लैकमेल भी कर सकता है। तो इसलिए भाई सावधान रहो, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि अगर आपका mobile hack हुआ हो ना तो उसको आप सही कर लो ताकि आप hacker से बचे रहो। और मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ, आखिर hacker आपको फंसाता कैसे ना, ये बता दूँ। देखो जैसे हम मछली फंसाते हैं ना, उसी तरह से hacker हमको फंसा लेता है। हम मछली को चारा फेंकते हैं ताकि मछली करीब आए, उसी तरह से hacker भाई आपको ऐसा ऐसा मैसेज भेजेगा ना, आपको लगेगा कि भाई ये ऑफिशियल वेबसाइट से आ रहा है या फिर ऑफिशियल एप्लीकेशन से आ रहा है ये मैसेज, लेकिन भाई वो सब किया धरा रहता है hacker का और वो आपको चारा फेंकता है और आप उसमें फंस जाते हो और भाई उसके बाद तो भाई पूछो ही मत। तो भाई आज आप पता कर सकते हो कि आपका mobile hack है या नहीं है। मैं आपको एक दो नहीं तीन चार तरीका बताऊंगा जहां से आप अपने mobile को सही कर सकते हो अगर आपका mobile hack हुआ होगा। तो वीडियो को ध्यान से और पूरा देखो, स्टेप बाय स्टेप सब कुछ बताऊंगा। और मैं अपने चैनल पर ऐसी वीडियोज लाता रहता हूं ताकि आपका भाई सपोर्ट हो सके। तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो। चलो यार वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो अब हम बात करते हैं पहले तरीके के बारे में जहां से पता चलेगा कि आपका mobile कोई और यूज कर रहा है या नहीं कर रहा है। देखो अपने mobile में हम ढेर सारा एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं, वेबसाइट का यूज करते हैं, तो कुछ एप्लीकेशन वेबसाइट ऐसा होता है ना जो आपका सारा डाटा ले लेता है और उसका गलत इस्तेमाल करता है। तो कैसे पता करना है कि आपका mobile कोई और यूज कर रहा है या नहीं कर रहा है, तो आपको अपने mobile का setting ओपन करना है। mobile का setting ओपन करने के बाद आपको सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे लिखना है डिवाइस, डिवाइस उसके बाद लिखना है एडमिन, डिवाइस एडमिन लिखोगे तो ये वाला अप-, मतलब setting आता है, इस पर क्लिक करना है। ऐसा setting हर एक mobile में रहता है। उसके बाद यहाँ पे कुछ कोड दिया जाता है, उसको यहाँ पर आपको ऐसे डाल देना है, जो चीज़ यहाँ पे लिखा रहेगा। तो मैं यहाँ पर फटाफट उसको डाल देता हूँ। उसके बाद एक्टिवेट पे क्लिक करना है। अब देखो यहाँ पर आपको वो एप्लीकेशन आएंगी जो आपके mobile का डाटा यूज करें, पूरा डाटा जो आप मतलब पूरा डाटा ये सब आपका यूज कर रही है। अब देखो एक मेरे में है फाइंड माई डिवाइस, ये बहुत ज़रूरी है, mobile में पहले से ही आता है। और एक मैं हेमर का यूज कर रहा हूँ, अभी इसको एक्टिवेट नहीं किया हूँ। इससे क्या होता है ना, जैसे mobile चोरी हो जाता है तो भाई हम पता कर सकते हैं कौन चोरी किया, उसका फोटोज वोटोज सब पता चल जाता है। तो मेरे में सिर्फ यही है, तो इस पर मुझे भरोसा है। अगर यहाँ पर आप जब ओपन करोगे तो अगर कोई दूसरा एप्लीकेशन है, कोई वेबसाइट आ रहा है जिस पर आपको भरोसा नहीं है, उसको आपने परमिशन कुछ नहीं दिया फिर भी यहाँ पर है ना, तो उसको भाई खटाक देना, हटा देना, इस पर क्लिक करना है। और नीचे देखो यहाँ पर कैंसिल का ऑप्शन आता है और यहाँ पर लॉग आउट का आएगा, उसको क्लिक कर देना और वो हट जाएगा। हटाना बहुत जरूरी है, इसको आप जरूर देखना। अब हम बात करते हैं दूसरे तरीके के बारे में। दूसरे तरीके में हम बात करने वाले हैं ईमेल आईडी। देखो ज़्यादातर hacker ईमेल आईडी से ही आपका फ़ोन हैंग कर लेते हैं, तो इसको हम कैसे पता करेंगे कि अपना ईमेल आईडी hack है या नहीं है ना। तो इसको पता करने के लिए आपको जीमेल एप्लीकेशन ओपन करना है। अगर आप जीमेल एप्लीकेशन ओपन कर लो, उसके बाद यहाँ पर आपका फोटो दिखेगा या लोगो दिखेगा, इस पर क्लिक करो।
और आपके फ़ोन में जितना अकाउंट होगा ना वो सब यहाँ पर आ जाएगा। तो जिस अकाउंट का पता करना चाहता हूँ, मैं तो कहूँगा जितना आपका ईमेल आईडी है सबका चेक कर लेना। तो यहाँ पर जैसे मैं इस अकाउंट का चेक करता हूँ तो देखो इसके नीचे गूगल अकाउंट लिखा है ना। अगर मुझे दूसरे अकाउंट का क्लिक करना है तो मैं उस पर क्लिक कर दूंगा ईमेल आईडी पर, फिर देखो वो फोटो आ जाएगा। फिर फोटो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा गूगल अकाउंट। अब नहीं, मान लो हम इसका चेक कर लिए, फिर दूसरे ईमेल आईडी का चेक करना चाहते हैं तो जैसे मान लो ये वाला इसका चेक करते हैं ना, उस पर क्लिक कर देंगे तो उसका फोटो यहाँ पर आ जाएगा। इस पर क्लिक करो और यहाँ पर आ जाएगा गूगल अकाउंट। सिंपल से आपको गूगल अकाउंट पर क्लिक करना है, जिस ईमेल आईडी का पता करना है। उसके बाद ऐसा इंटरफेस आएगा, आपको इसे साइड में आना है, यहाँ पर मिलेगा security, security पे क्लिक करना है, आपको धीरे धीरे नीचे आना है। अब जब आप धीरे धीरे नीचे आओगे ना तो यहाँ पर देखो आपको मिलेगा योर डिवाइस, यहाँ पर लिखा होगा मैनेज ऑल डिवाइस, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करोगे तो अब क्या होगा ना, आपका ईमेल आईडी जितने फ़ोन में लॉगिन होगा वो सब यहाँ पर आ जाएगा। तो मेरा तो एक ही फ़ोन में लॉगिन है, तो यहाँ पर देखो फ़ोन दिखा रहा है रियलमी एट आई, और वहाँ पे सब एड्रेस दिखाता है किस कितने तारीख को कब क्या हुआ ना, वो सब यहाँ पर दिखाता है। तो अगर यहाँ पे दूसरा फ़ोन ऐड है या फिर आ, मतलब आप उस फ़ोन को नहीं जानते, उसमें आपने अपना ईमेल आईडी नहीं डाला है, फिर भी यहाँ पर वो फ़ोन शो रहा है, तो उसको यहाँ से हटा देना है भाई। यहाँ पर मतलब आपको हटाने का ऑप्शन मिल जाएगा, वहाँ से आप इजीली हटा सकते हो अगर दूसरा फ़ोन ऐड है। लेकिन आप ये भी देख लेना कि भाई अगर आपका कोई पीसी होगा, लैपटॉप होगा, तो उससे आपने लॉगिन तो नहीं किया, तो वहाँ पर वो भी शो होगा। तो ये सब देख लेना, अगर दूसरा कोई है ना तो उसको हटा देना। तो अब हम बात करते हैं तीसरे तरीके की। तो तीसरे तरीके में हम बात करने वाले व्हाट्सअप के बारे में कि आपका व्हाट्सअप कोई और यूज़ तो नहीं कर रहा है, यानी आपके अलावा कोई और यूज़ तो नहीं कर रहा है, तो ये आप पता कर सकते हो। क्योंकि यार आप वो व्हाट्सअप पर कुछ चैटिंग कर रहे हो, प्राइवेट चैटिंग कुछ बिना, तो वो दूसरा कोई देख रहा है कि नहीं देख रहा है, सब आप पता कर सकते हो। आपको व्हाट्सअप ओपन करना है, व्हाट्सअप ओपन करने के बाद थ्री डॉट पे क्लिक करना है, यहाँ पर मिलेगा आपको लिंक डिवाइस, लिंक्ड डिवाइस, इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पर देखो अगर ऐसा इंटरफेस आ रहा है तब तो भाई आप सेफ हो। और यहाँ पर कोई और ऑप्शन आ रहा है ना, कोई अगर डिवाइस यहाँ पे लिंक होगा तो आपको दिख जाएगा। अगर आपने लिंक किया है तो ठीक है, अगर आपने लिंक नहीं किया तो भाई उसको हटा दो, क्योंकि वो बंदा ना आपका डाटा मतलब पूरा डाटा आपका यूज कर रहा है, व्हाट्सअप का मतलब पूरा चीज़ वो बंदा यूज कर रहा है, आपका सब देख रहा है, जो आप चैटिंग करो सब कुछ वो देख ले रहा है। तो आपको फटाक देना, उसको हटा देना है और आप सेफ रह सकते हो। अब हम बात करते हैं लास्ट तरीके के बारे में, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप जरूर यूज करना। जितना मैं बता रहा हूँ इसको एक बार जरूर चेक कर लेना भाई, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। इतने दिन से आप mobile यूज करो लेकिन आज तक आपने ये सब काम नहीं किया होगा, तो एक बार इसको जरूर कर लेना भाई, दिल को शांति मिलेगा। और अगर भाई ऐसा कुछ प्रॉब्लम होगा तो उसको आप सॉल्व कर सकते हो, राइट। तो हम चौथे तरीके के बारे में बात करते हैं और ये लास्ट है। चौथे तरीके में क्या होगा ना, आपको फ़ोन डायलर ओपन करना है, जहाँ से आप कॉल करते हो। फ़ोन डायलर ओपन कर लो, फिर आपको यहाँ पर जो दिखता है ना नंबर टाइपिंग करने के लिए, उस पर क्लिक करना है और यहाँ पे लिखना है star hash सिक्स टू हैच, ये लिखकर आपको सर्च करना है। अब ये लिखकर आपको, सॉरी भाई सर्च नहीं करना है, कॉल करना है। कॉल पे क्लिक करना है और यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेना है। यहाँ पे देखो E M M I code started है, यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेना है, यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा। देखो यहाँ पर ऐसा ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ पे देखो पूरा दिखाएगा not forwarded, not forwarded, not forwarded. अगर यहाँ पर कुछ फॉरवर्ड रहेगा ना तो वो यहाँ पर आपको दिखा देगा कि ये सब चीज़ फॉरवर्ड है। और इसको सॉल्व करने के लिए क्या करना पड़ेगा ना, आपको एक चीज़ और डायल करना पड़ेगा, जिसमें आपको दिखा देता हूँ। अगर कोई दिक्कत आ रहा है तो उसको सॉल्व करने के लिए आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा star zero zero two hash, ये लिखकर आपको डायल कर देना है और आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि यार आज का वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आओ तो प्लीज़ लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना और वीडियो को यार जरूर शेयर करना अपने दोस्तों के पास, ताकि आप और आपके दोस्तों सभी भाई सलामत रहें। तो बस आज की वीडियो में यही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।